नमस्कार दोस्तों, Aviral Times में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाक्षी दीक्षित। गणेश चतुर्थी का पर्व बेहद शुभ माना जाता है। यह हर साल दस दिनों तक धूमधाम के साथ मनाया जाता है। यह पर्व भगवान गणेश के जन्म का प्रतीक है, जिसका इंतजार सभी भक्त बेसब्री के साथ करते हैं। इस दिन भगवान गणेश की पूजा सच्ची श्रद्धा के साथ करने से सुख और शांति की प्राप्ति होती है, साथ ही जीवन में शुभता का आगमन होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 6 सितंबर 2024 दोपहर तीन बजकर एक मिनट पर शुरू होगी। वहीं इसका समापन 7 सितंबर को शाम पाँच बजकर सैंतीस मिनट पर होगा। पंचांग के आधार पर गणेश चतुर्थी 7 सितंबर दिन शनिवार को शुरू होगी और इसका समापन 17 सितंबर 2024 दिन मंगलवार को अनंत चतुर्दशी के दिन होगा। गणेश चतुर्थी में कुछ पूजा के नियम बनाए गए हैं, जिनका पालन बेहद जरूरी है। गणेश प्रतिमा को घर ले जाने से पहले अपने घर की साफ सफाई और स्नान अवश्य कर लें। मूर्ति मिट्टी की होनी चाहिए। गणेश जी की मूर्ति घर लाते समय उसे साफ कपड़े से ढक कर लाएं। अपने पूजा स्थान में जल से भरा कलश स्थापित करें। भगवान गणेश को दुर्वा अवश्य अर्पित करें। तामसिक चीजों से परहेज करें। बप्पा की प्रतिमा घर पर लाने के बाद घर खाली ना छोड़ें। गणपति स्थापना करते समय सही अनुष्ठान और मुहूर्त का पालन करें। मूर्ति स्थापित होने के बाद मांसाहार, प्याज और लहसुन खाने से बचें। इस दौरान गलती से भी किसी को अपशब्द ना बोलें। धन्यवाद।